मैं हूं आपकी मेंटोर उम्मे उमायमा अरमान। कल के जो हमारी वीडियो थी, टॉपिक था जो हमारा, उसमें हमने पर्सनालिटी टेस्ट माइनसोटा मल्टीपल या मल्टीफेजिक पर्सनालिटी इन्वेंट्री को डिस्कस किया था। उसके अलावा मेयर ब्रिग्स इंडिकेटर को और कुछ जो चार टाइप्स थी हमारे पास सोशियोमेट्रिक टेक्निक्स थी, हमने उनको डिस्कस किया था। लेकिन आज की हमारी जो वीडियो है उसमें हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे सैम्पल ऑफ बिहेवियर को, और उसके बाद मैं डिफरेंट पर्सनालिटी टेक्निक्स जो हैं वो आपको बताऊंगी। अच्छा, पर्सनालिटी टेस्ट्स अलग होते हैं, ठीक हो गया, और पर्सनालिटी को मेजर करने की टेक्निक्स अलग होती हैं। टेस्ट हमने कल डिस्कस किए थे एमएमपी और एमबीटी में, ठीक हो गया। और जो पर्सनालिटी को मेजर करने की छोटी छोटी टेक्निक्स हैं ना, वो हम आज डिस्कस करेंगे। उसके अलावा जो थर्ड टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे वो होगा एटीट्यूड स्केल्स का। तो आप लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करना, एंड तक देखना है। मैं डेली लाइफ एग्जांपल्स के साथ कोशिश करूंगी कि रिलेट करके आपको अच्छे से ये कंसेप्ट्स क्लियर करवा दूं। अच्छा, इसके अलावा मैं डिफरेंट जो टेक्निक्स हैं, ये डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ये डिफरेंट स्केल्स हैं, इनमें आपको डिफरेंस भी बताऊंगी। ख़ास तौर पे जो मेन डिफरेंस मैं आपको आज बताऊंगी ना, वो बताऊंगी लिकर्ट स्केल में और रेटिंग स्केल में, क्योंकि लोग ये समझते हैं कि मतलब ये सेम ही चीज़ है और एक ही चीज़ के दो नाम हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। या बहुत से लोगों को अगर ये कंसेप्ट क्लियर भी होता है ना कि लिकर्ट स्केल में और जो हमारे पास रेटिंग स्केल है इनमें मतलब डिफरेंस है, ये दो अलग चीज़ें हैं, तो उनको मेन डिफरेंस का पता नहीं होता। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि इन दोनों में मेन डिफरेंस क्या है। ठीक हो गया। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि what are the instruments to measure sample of behaviour. अगर आप लोग नोट्स बना रहे हैं तो पहले आप लोग नोट्स में ना इनके main main points note out कर लें, फिर उसके बाद मैं आपको ये डिटेल में समझाती जाऊंगी। ठीक हो गया जी। जो सैम्पल ऑफ बिहेवियर को मेजर करने के लिए जो हम पैमाने यूज़ करते हैं वो होते हैं achievement test, aptitude test, projective techniques जो होते हैं ये होते हैं। ये मेन तीन चार टाइप्स हैं। एक टाइप है इंटेलिजेंस टेस्ट्स की। ठीक हो गया। पहले हम इन चार टाइप्स को डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम फिर projective techniques की फर्दर सब टाइप्स जो हैं वो डिस्कस करेंगे। ठीक है, आप लोगों ने ये माइंड में रखना है कि हमारे सैम्पल ऑफ बिहेवियर को मेजर करने के लिए प्रोजेक्टिव टेस्ट भी यूज़ होते हैं, या अगर सिंपल वेज में हम कहें तो हमारी पर्सनालिटी को मेजर करने के लिए, क्योंकि जो हमारा सैम्पल ऑफ बिहेवियर या हमारी स्पेसिफिक ट्रेट्स होती हैं वही हमारी पर्सनैलिटी होती हैं। तो उर्फ़ आम में असल में projective techniques को पर्सनैलिटी को मेजर करने की टेक्निक्स ही आ, माना जाता है, लेकिन बहुत कम लोगों को ये पता होता है कि असल में ये सैम्पल ऑफ बिहेवियर को मेजर करने की मेन टेक्निक की सब टेक्निक्स हैं। ठीक हो गया। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि अचीवमेंट टेस्ट्स क्या होते हैं। जो अचीवमेंट टेस्ट्स होते हैं ना, ये असल में हमारी प्रीवियसली लर्नड मटेरियल, जो पहले से हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है ना, जो कुछ हम अपनी प्रीवियस लाइफ में अचीव कर चुके होते हैं, हमारी स्किल्स, हमारा नॉलेज, हमारी लर्निंग, कोई स्पेसिफिक एरिया, कोई लैंग्वेज, ठीक है, उनके बारे में जो हमारा टेस्ट होता है ना, वो अचीवमेंट टेस्ट होता है। मतलब जब से हमने कुछ कोई भी स्किल सीखनी स्टार्ट किया तब से लेके अब तक हम उसके कौन से लेवल पे हैं, या अगर हम नॉलेज गेन करने में लगे रहे हैं, सोलह साल की हमारे पास एमए की डिग्री है, आ, तो आ, मतलब या हमारे पास बीए की डिग्री है, तो हमने उसमें से कितना नॉलेज जो है गिवन टाइम पीरियड में कितना नॉलेज गेन किया, ठीक है। इस तरह के जो टेस्ट्स होते हैं ना, उनको हम अचीवमेंट टेस्ट्स कहते हैं। उसके बाद हम देख लेते हैं इसकी दूसरी type, attitude sorry aptitude tests. Aptitude test क्या होते हैं? एप्टीट्यूड टेस्ट जो होते हैं ना, वो हमें फ्यूचर की परफॉर्मेंस बताते हैं, मतलब प्रिडिक्ट करते हैं। ये टेस्ट जो एप्टीट्यूड टेस्ट होते हैं, ये प्रिडिक्शन टेस्ट होते हैं, इन सिंपल वर्ड्स, जो ये प्रिडिक्ट करके हमें बताते हैं कि फ्यूचर में हमारी परफॉर्मेंस कैसी रहेगी। जैसे किसी कैंडिडेट की जॉब कैपेबिलिटीज़ को देखने के लिए एप्टीट्यूड टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं। जैसे इसके एग्जांपल अगर मैं दूँ तो गैट, लैट और इसके अलावा पीपीएससी का टेस्ट जैसे होता है, जैसे एनटीएस के टेस्ट होते हैं, तो ये हमारे एप्टीट्यूड टेस्ट में इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है। इसमें असल में एक कैंडिडेट की रीजनिंग देखी जाती है, इसकी न्यूमेरिकल रीजनिंग देखी जाती है, इसकी वर्बल रीजनिंग देखी जाती है, ठीक हो गया। मतलब मेन मेन पॉइंट्स जो होते हैं ना उसके वो देखे जाते हैं कि फ्यूचर में इसकी परफॉर्मेंस कैसी रहेगी प्रेडिक्शन के लिए। उसके बाद हम देखते हैं कि इंटेलिजेंस टेस्ट्स क्या होते हैं। जो इंटेलिजेंस टेस्ट्स होते हैं ना, ये डिफरेंट जो मेंटल फंक्शंस होते हैं उनको टेस्ट करने के लिए होते हैं, या हमारी रीजनिंग पावर को टेस्ट करने के लिए होती है, या हमारी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को टेस्ट करने के टेस्ट होते हैं। मतलब हमारे अंदर ज़हानत कितनी है, सादा वर्डों में, वर्ड्स में अगर हम बात करें ना, सिंपल वर्ड्स की बात करें, सादा अल्फाज में, तो ये हमारी ज़हानत मेज़र करने के लिए होते हैं, ठीक है। और रिसेंटली जी पाकिस्तान की एक बच्ची हैं, उनका नाम तो मेरे माइंड से स्किप हो गया, उन्होंने आइंस्टाइन का भी इंटेलिजेंस के टेस्ट का रिकॉर्ड ब्रेक किया है, वो पाकिस्तान की बच्ची हैं। माशाल्लाह मैं आप सब लोगों को मुबारकबाद दूंगी कि आइंस्टाइन के जो इंटेलिजेंस टेस्ट थे उनमें 160 पॉइंट्स थे, लेकिन वो बच्ची जो पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखती है और अभी उसकी उम्र जो है वो 10 से 12 साल के दरमियान में है, और उस बच्ची ने 162 पॉइंट्स हासिल किया और पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। और साइंसदान जो है वो उस पर तहकीक भी करना चाहते हैं, लेकिन उसके पेरेंट्स जो हैं वो इस चीज़ की परमिशन नहीं दे रहे। इंशाल्लाह मैं ज़रूर अपनी कम्युनिटी टैब में ना वो पिक शेयर करूँगी, उस बच्चे की पिक भी शेयर करूँगी और उससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन भी जो है वो शेयर करूँगी। आप लोग कम्युनिटी टेस्ट में, सॉरी मेरे कम्युनिटी टैब में जाके ना उसको देख लीजिएगा। अच्छा, उसके बाद हम आ जाते हैं projective techniques, जो कि फोर्थ टाइप है सैम्पल ऑफ बिहेवियर को मेजर करने की। तो projective टेस्ट जो होते हैं या projective techniques जो होती हैं, ये यूज़ की जाती हैं हमारी पर्सनैलिटी को मेजर करने के लिए, ठीक हो गया। अब भी फिर इसकी सब टाइप्स डिफरेंट हैं, वो मैं आगे चल के आपके साथ डिस्कस करती हूँ।
इंक बोल्ट टेस्ट होते हैं, ये दो तरह के होते हैं, इंक बोल्ट टेस्ट ए और इंक बोल्ट टेस्ट बी, जिनको होल्ट्समैन और रोसार्च भी कहा जाता है। रोसार्च इंक बोल्ट टेस्ट जो था ये पहला टेस्ट था, ठीक है। इसमें कुछ आ, ऐसे समझ लें कि सिस्टमेटिक इंक बोल्ट इमेजेस दिए जाते हैं, ठीक है, दस इमेजेस होते हैं। जी मैं आपको बता रही थी दोनों टाइप्स जो इंक बोल्ट टेस्ट की थी, रोसार्च इंक बोल्ट टेस्ट और होल्ट्समैन इंक बोल्ट टेस्ट। जो होल्ट्समैन है वो रोसार्च की एक आप कह सकते हैं कि जदीद फॉर्म है या रिन्यूड फॉर्म है, ठीक हो गया। जो रोसार्च इंक बोल्ट टेस्ट है उसको टेस्ट ए भी कहा जाता है या पिक्चर ए भी कहा जाता है, ठीक हो गया। उसमें जो मतलब सेट्स होते हैं ना इमेजेस के, वो टेन होते हैं, ठीक है। लेकिन होल्ट्समैन में जो टेस्ट होते हैं वो ज़्यादा भी हो सकते हैं टेन से, मतलब ज़्यादा होते हैं, हो सकते नहीं हैं बल्कि ज़्यादा होते हैं। और इसका जो आप ऐसे समझ लें कि स्कोरिंग का क्राइटेरिया होता है ना होल्ट्समैन इंक बोल्ट टेस्ट का, वो भी उससे ज़रा चेंज होता है रोसार्च इंक बोल्ट टेस्ट से, ठीक हो गया। लेकिन ये मिलते जुलते टेस्ट हैं। इसमें क्या होता है, कुछ पिक्चर्स दिखाई जाती हैं, ठीक हो गया, और उनको सिमेट्रिकल ऑर्डर में रखा जाता है, ठीक हो गया। और उसके बाद ये देखा जाता है, मतलब जो रिस्पोंडेंट होता है ना उसको कहता है कि इन पिक्चर्स को आपने एक्सप्लेन करना है, इनको देख के आपके माइंड में क्या आता है आप इसको एक्सप्लेन करें। जब वो एक्सप्लेन करता है ना तो फिर उसकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं ना, इनर प्रॉब्लम्स या हिडन प्रॉब्लम्स, उनको चेक किया जाता है, उसकी पर्सनैलिटी को मेजर किया जाता है, ठीक हो गया। उसके बाद हम देखते हैं थीमेटिक एप्रिसेप्शन टेस्ट। जो थीमेटिक एप्रिसेप्शन टेस्ट होता है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टेस्ट है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी, interview पॉइंट ऑफ व्यू से भी, आपने इसको ज़रूर लर्न करना है, ठीक हो गया। और ये वाइडली यूज्ड टेस्ट है। अक्सर ये भी क्वेश्चन किया जाता है which is the most widely used test of personality measurement, तो वो थीमेटिक एप्रिसेप्शन टेस्ट है। इसको टैट भी कहा जाता है और टी ए टी भी कहा जाता है, ठीक है। इसमें कुछ एम्बिगियस सीन्स होते हैं, मतलब धुंधले, गैर वाज़े, मबहम सीन्स होते हैं, ठीक है। और लोगों को दिखाया जाता है और कहा जाता है कि मतलब आप देख के बताएं कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। अक्सर आप टीवी शोज़ में देखते होंगे कि किसी एक्टर या एक्ट्रेस का जो फेस है उसको मतलब ब्लर कर दिया जाता है और आपसे कहा जाता है कि गैस करें ये कौन है। ये मतलब एक एग्जांपल दे रही हूँ थीमेटिक एप्रिसेप्शन टेस्ट की, लेकिन जो मेन टेस्ट होता है ना थीमेटिक एप्रिसेप्शन टेस्ट, उसमें एम्बिगियस सीन्स इस तरह से होते हैं कि देखने में आपको यूँ लगता है कि नहीं ये एक टाइम में आपको लगता है ये एक एस्पेक्ट है, दूसरे टाइम में आपको लगता है नहीं ये कोई दूसरी चीज़ है। तो फिर आपने उसको ना अपने मेंटल एबिलिटीज़ के हिसाब से या मेंटल जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू होता है उसके हिसाब से एक्सप्लेन करना होता है। और फिर आपकी हिडन जो थॉट्स होती हैं ना, जो मतलब होता है आपका साइकोलॉजिस्ट, वो उनको उसमें से मेज़र करने की कोशिश करता है। ठीक हो गया। उसके बाद ड्रा अ पर्सन टेस्ट, ये वाला जो टेस्ट है ना ज़्यादा फेमस नहीं है ड्रा अ पर्सन टेस्ट, ये असल में यूज़ किया जाता है बच्चों के लिए, ज़्यादातर छोटे बच्चों की जो पर्सनैलिटी है ना उसको मेज़र करने के लिए। अच्छा, ड्रा पर्सन टेस्ट होता क्या है? ये होता है कि मतलब जो रिस्पोंडेंट होता है ना या जो पर्सन होता है उसको कहा जाता है कि आपने स्केच बनाना है किसी भी पर्सन का जो आपको पसंद हो या आपको ना पसंद हो, या कोई भी एक स्पेशल आप या स्पेसिफिक मतलब आप स्केच बना दें। आजकल पाकिस्तान की ना चैनल्स पे एक कमर्शियल चल रही है, डिफरेंट चैनल्स पे आपको देखने में मिले मिलेगी। उसमें ये होता है कि एक छोटा सा बच्चा होता है, वो अपनी फैमिली ड्रा कर रहा होता है, मदर फादर और वो बच्चा होता है। तो मदर फादर को इस तरह से दिखाया जाता है कि वो लोग मोबाइल में बहुत ज़्यादा मतलब मगन होते हैं और बच्चा जो है वो लोनली फील कर रहा होता है। ठीक हो गया, मतलब वो उस पिक्चर को ड्रा करके बच्चा ये अपनी फीलिंग्स, इनर थॉट्स को जो है ना एक्सप्रेस कर रहा होता है। तो ये ड्रा पर्सन टेस्ट या ड्रा पिक्चर टेस्ट की बेस्ट एग्जांपल हो सकता है। अच्छा, एक और टाइप है projective techniques की जिसको हम एनिमल मेटाफर टेस्ट कहते हैं। मेटाफर आपको पता है कि क्या होता है? मेटाफर जो है वो उर्दू में इसको इस्तिआरा कहते हैं। तो एनिमल मेटाफर टेस्ट जो होता है ना उसमें रिस्पोंडेंट को कहा जाता है कि आप एक स्टोरी क्रिएट करेंगे, ठीक है। और कुछ टेस्ट में ऐसा भी कहा जाता है कि इसको आपने एनिमल इंस्टिंक्ट्स के साथ रिलेट करना है उस स्टोरी को। मतलब सिंपल वर्ड में अगर हम कहें ना कि उस वो जो स्टोरी क्रिएट करवाई जाती है ना एनिमल मेटाफर टेस्ट में, जैसे फॉर एग्जांपल हम किसी को कह दें कि जी आपने एक स्टोरी क्रिएट करनी है कि ये लड़का जो है ना वो शेर जैसा बहादुर है, या नहीं शेर है, खुद शेर है। या जैसे हम पाकिस्तान के जो मार्टायर्स हैं उनके बारे में कोई स्टोरी बच्चों से क्रिएट करवाना चाहें, किसी और बड़े रिस्पोंडेंट से क्रिएट करवाना चाहें कि आप क्रिएट करें कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है वो जो है शेर है या शेर दिल है, तो उस पर अगर वो कोई स्टोरी क्रिएट करता है तो जो हम सिंपल वर्ड में कहें कि जो साइकोलॉजिस्ट होगा वो ये मेज़र करने की कोशिश करेगा कि जो रिस्पोंडेंट है वो क्या सोचता है उस पर्सन के बारे में। ठीक हो गया, तो ये एनिमल मेटाफर टेस्ट में आ जाता है। उसके बाद हम देखते हैं कि सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट क्या होता है। ये भी बड़ा फेवरेट टेस्ट है साइकोलॉजिस्ट का, ये अक्सर यूज़ किया जाता है। सेंटेंस जो कंप्लीशन टेस्ट है ये पेपर पॉइंट ऑफ व्यू और inter point of view, interview point of view, इन दोनों के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया, इसमें एक सेंटेंस दिया जाता है और वो सेंटेंस जो होता है ना आ, मतलब कंप्लीट नहीं होता, उसका एक पार्ट दे दिया जाता है और सेकंड जो है वो रिस्पोंडेंट ने कंप्लीट करना होता है। जैसे अक्सर आपके जो व्हाट्सएप पे फ्रेंड्स हैं वो भी आपको कहते होंगे कि जुमला मुकम्मल करें, अगर मुझे एक दिन के लिए वज़ीर आज़म बना दिया जाए तो फिर जो रिस्पोंडेंट होता है वो अपनी फीलिंग्स शेयर करता है। या कोई इस तरह से सेंटेंस दे दिया जाता है कि अगर आपको चाय की पत्ती के ढेर पर बिठा दिया जाए तो फिर आपने अपनी फीलिंग्स शेयर करनी होती हैं। या अगर आप पीपीएससी का टेस्ट टॉप कर जाएं तो मतलब इस तरह का कुछ कुछ भी सेंटेंस जो है ना दिया जाता है और कहा जाता है कि आप इसको कंप्लीट करें। तो जो कंप्लीट करने वाला होता है नो डाउट वो अपनी इनर फीलिंग्स, इनर थॉट्स के हवाले से उसको डिस्कस करता है। अच्छा, इसका इसकी जो नेक्स्ट टाइप है वो है पिक्चर अरेंजमेंट टेस्ट।
जो पिक्चर अरेंजमेंट टेस्ट है ना, इसमें फाइव फाइव पिक्चर्स के ट्वेंटी फाइव टेस्ट्स होते हैं। मतलब एक सेट जो होता है ना वो फाइव पिक्चर्स पे होता है और फाइव पिक्चर्स वाले इसी तरह के ट्वेंटी फाइव सेट्स होते हैं। यानी सिंपल वर्ड्स में अगर हम कहें तो असल में वन ट्वेंटी फाइव पिक्चर्स होती हैं जिनके फाइव फाइव के सेट्स बना के ट्वेंटी फाइव सेट्स बनाए जाते हैं और रिस्पोंडेंट को कहा जाता है कि आप इनके ऑर्डर को अरेंज करें। ठीक है, अब जो रिस्पोंडेंट होता है ना वो अपनी इनर थॉट्स, इनर फीलिंग्स के हवाले से उसको अरेंज करता है और फिर जो साइकोलॉजिस्ट होता है या मेजरमेंट के लिए जो भी पर्सन बैठा होता है वो उसके अकॉर्डिंग, मोस्टली साइकोलॉजिस्ट ही होते हैं, वो उसके अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग उसकी पर्सनालिटी को मेजर करने की कोशिश करता है। ठीक है, अच्छा एक और बहुत वाइडली यूज्ड टेस्ट है बोथ intrview एंड पेपर के हवाले से, वर्ड एसोसिएशन टेस्ट। उसमें क्या होता है, एक वर्ड बताया जाता है और रिस्पोंडेंट से कहा जाता है कि इसको आपने एसोसिएट करना है अपनी किसी भी फीलिंग के साथ, अपनी किसी भी थॉट के साथ, अपनी किसी भी ज़िंदगी में कोई ऐसा वाक़या हो गया हो तो उसके साथ। तो जो रिस्पोंडेंट होता है वो उस गिवन वर्ड को अपने थॉट्स के साथ, अपनी इनर फीलिंग्स के साथ या अपने ज़िंदगी में हो जाने वाले किसी वाक़ये के साथ रिलेट करता है। तो इस तरह जो साइकोलॉजिस्ट होता है वो उसके जो इनर प्रॉब्लम्स होती हैं उन तक पहुंचने की कोशिश करता है। अच्छा, एक और भी टेस्ट होता है ग्राफोलॉजी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन आपको इसका पता होना चाहिए, एक बार नज़र से गुजर जाए तो बेहतर होता है चीज़। जो ग्राफोलॉजी होती है ना उसमें आपको आपको कहा जाता है कि आप अपनी कोई already written piece of work दिखाएं, मतलब आपके राइटअप्स हों जो आपने पहले कभी लिखे हों या कभी आप अकेले बैठे हों आपने अपनी थॉट्स को एक्सप्रेस करते हुए कुछ राइटअप्स लिखे हों, या फिर आपसे ये कहा जाता है कि मतलब आप कुछ राइट करके दिखाएं। तो उसमें क्या होता है, उसमें आपकी राइटिंग के स्टाइल से मेजर करने की कोशिश की जाती है कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है। जैसे मैं आपको एक सेकंड में अभी आपको बताती हूँ किस तरह से। जैसे फॉर एग्जांपल जब हम इंग्लिश राइट करते हैं तो कुछ लोगों का फ़्लो ना इस साइड पे होता है, कुछ लोगों का फ़्लो इस साइड पे होता है और कुछ लोगों का फ़्लो इस साइड पे होता है। तो मतलब इन थ्री रिटन स्टाइल से आपकी पर्सनैलिटी का पता चलता है कि आप आपकी पर्सनैलिटी कैसी है। ठीक है, मतलब जो होगा ना आपका साइकोलॉजिस्ट वो आपके राइटिंग स्टाइल से आपकी पर्सनैलिटी को मेजर करने की कोशिश करेगा। ये होता है graphology test of personality measurement. ठीक हो गया। अब हम आ जाते हैं एटीट्यूड स्केल्स की तरफ। जी, सबसे पहले आप ये देखें कि एटीट्यूड स्केल्स क्या होते हैं। एटीट्यूड स्केल्स जो होते हैं ना वो असल में हमारे एटीट्यूड को मेजर करने के लिए होते हैं। ठीक हो गया, मतलब किसी भी इंसान का जो एटीट्यूड होता है ना, ओवर्ट बिहेवियर होता है किसी चीज़ के बारे में, उसको मेजर करने के लिए होते हैं। आपका एटीट्यूड, आपका आ, मतलब आपकी मेंटल अप्रोच किसी भी चीज़ के बारे में। सॉरी मैं ओवर्ट का वर्ड बोल गई, एटीट्यूड जो होता है वो कोवर्ट इन नेचर होता है। ठीक हो गया।
एटीट्यूड टेस्ट में सबसे फेमस होता है लिकर्ट स्केल। जो लिकर्ट स्केल होता है ना, इसको सम्मेटेड रेटिंग स्केल भी कहा जाता है। अब इसको सम्मेटेड रेटिंग स्केल कहा क्यों जाता है? इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप जो रिस्पॉन्स करते हैं ना लिकर्ट स्केल में, ठीक है, उसको एंड में सम अप करके और फाइनल कंक्लूजन तक पहुंचा जाता है, इसलिए इसको सम्मेटेड रेटिंग स्केल कहा जाता है। अच्छा, अब हम देखते हैं कि लिकर्ट स्केल असल में होता क्या है। ये मोस्ट वाइडली यूज्ड है। जैसे पर्सनैलिटी मेजरमेंट में मैंने आपको कहा था ना थीमेटिक एप्रिसिएशन सेप्शन टेस्ट जो है वो मोस्ट वाइडली यूज्ड है, तो इस तरह एटीट्यूड स्केल्स में लिकर्ट स्केल को सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसमें जो है ना पांच रिस्पॉन्सेज होते हैं, ठीक है, दरमियान में न्यूट्रल का वर्ड होता है और साइड्स पे जो है पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी को शो किया जाता है। मतलब न्यूट्रल, एग्री, स्ट्रांगली एग्री और दूसरी साइड पे जो है बाइंग साइड पे डिसएग्री, स्ट्रांगली डिसएग्री, इस तरह का होता है। मतलब उसमें ये होता है कि आपको कोई एक स्टेटमेंट दी जाती है और उसमें आपके आपका जो है ना एटीट्यूड चेक करने के लिए आपसे पूछा जाता है कि आप इस स्टेटमेंट से कितना एग्री करते हैं या कितना डिसएग्री करते हैं। ठीक हो गया। दूसरी दूसरी जो टाइप है वो है सिमेंटिक डिफरेंशियल स्केल। जो सिमेंटिक डिफरेंशियल स्केल होता है ना, उसमें किसी चीज़ों, किसी भी वर्ड के, किसी भी इवेंट के या किसी भी कंसेप्ट के हवाले से बात की जाती है, ठीक है। कोई भी एक गिवन वर्ड होता है और उसके रियल मीनिंग्स की बजाय उसके कॉनोटेटिव मीनिंग्स पर डिस्कशन होती है। अच्छा, अब कॉनोटेटिव मीनिंग्स क्या होते हैं? आ, मतलब जो असल ग्रामेटिकल मीनिंग्स होते हैं ना, जो डिक्शनरी के मीनिंग होते हैं वो नहीं, बल्कि ऐसे मायने जो असल मतलब के बजाय ना हिडन मतलब दे रहे हो, ठीक है। मतलब कह तो आप कुछ रहे हो लेकिन उसकी उससे मुराद कुछ और हो आपकी, ठीक है। जैसे हम सिंपल वर्ड्स में कह देते हैं कि गिलास देना ज़रा, असल में हम ये कहना चाह रहे होते हैं कि पानी का गिलास देना। अगर पानी और जग सामने रखा है और हम कहें ज़रा एक गिलास पकड़ाना, तो हम असल में ये कहना कहना चाह रहे होते हैं कि हमें पानी का एक गिलास पकड़ाना। तो इस तरह मतलब डिक्शनरी के मीनिंग्स जो हैं उसकी बजाय जो वर्ड का हिडन मीनिंग होता है ना उसको हम कॉनोटेटिव मीनिंग्स कहते हैं। तो सिमेंटिक डिफरेंशियल स्केल जो होता है वो असल में ऐसे ही वर्ड्स, थिंग्स, इवेंट्स और कंसेप्ट्स को जो है वो मेजर करने के लिए होता है। और इसमें ऐसा होता है कि जैसे ब्लैंक्स दे दिए जाते हैं फॉर एग्जांपल, और ये एक से लेकर सात ब्लैंक्स होते हैं, ठीक है। और मोस्टली इसमें एडजेक्टिव्स यूज़ होते हैं, अपोजिट मीनिंग्स देखे जाते हैं, ठीक हो गया। कि मतलब जो सात स्पेसेस दी हुई होंगी ना उनमें से किसी एक पे आपने मार्क करना होता है। मतलब एक स्टेटमेंट दी जाएगी या कोई वर्ड दिया जाएगा आपको, ठीक हो गया। फिर उसके ना गिवन कॉन्सेप्ट्स जो होंगे उससे रिलेटेड गिवन कॉन्सेप्ट्स आपको दिए जाएंगे। एक से लेकर सात के दरमियान कुछ नंबर भी हो सकते हैं, एक से तीन हो सकते हैं, एक से पाँच हो सकते हैं, एक से सात हो सकते हैं, लेकिन होंगे ये ओड नंबर्स में, इवन नंबर्स में नहीं होंगे, ठीक हो गया। अब उसमें से आपको कहा जाएगा कि जो मोस्ट सूटेबल आपको लगता है ना, आप अपने एटीट्यूड के हिसाब से उसको टिक कर दें। आप उसको अपने एटीट्यूड के हिसाब से टिक करते हैं और एंड में आपके सारे रिस्पॉन्सेज जो है ना उनको सम अप कर लिया जाता है। अच्छा, उसके बाद एक और टाइप है थ्रस्टन स्केल। थ्रस्टन स्केल भी बड़ा पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें जो है ना आपके फेवरेबल या अनफेवरेबल एटीट्यूड को मेजर किया जाता है। मतलब एक रिस्पोंडेंट जो होगा ना, वो किसी चीज़ की फेवर में है या उसके अगेंस्ट है, इस चीज़ को मेजर किया जाएगा, मतलब मेजर किया जाता है। ठीक हो गया। अब इसमें एक से ग्यारह के दरमियान ओड नंबर्स में कुछ मतलब एक से तीन, एक से पाँच, एक से सात, एक से नौ, एक से ग्यारह रिस्पॉन्सेज हो सकते हैं, ठीक है। और डिफरेंट स्टेटमेंट्स होती हैं, उसके बारे में आपने रिस्पॉन्स देना होता है और एंड में जो है ना इन सारे स्टेटमेंट्स को चेक कर लिया जाता है, ठीक है। ये होते हैं थर्स्टन स्केल्स। बस इसका मेन जो कीवर्ड है ना वो ये है कि आपका जो फेवरेबल या अनफेवरेबल एटीट्यूड होगा ना किसी भी स्टेटमेंट के बारे में, उसकी रेटिंग की जाएगी। अच्छा, उसके बाद एक फोर्थ टाइप जो है इसकी गटमैन स्केल है, जिसको सोशियोग्राम भी कहते हैं, ठीक है। सोशियोग्राम आपको पहले भी मैं बता चुकी हूँ। अच्छा, गटमैन स्केल या सोशियोग्राम जो है वो एक कुमुलेटिव स्केल है। अब कुमुलेटिव क्या होता है? कुमुलेटिव होता है, उर्दू में कुमुलेटिव की मीनिंग होती है मजमूई तौर पर, ठीक है। जैसे आपके सी जी पी ए में भी कुमुलेटिव का वर्ड यूज़ होता है, मतलब आपका जो जी पी ए है वो कुमुलेटिव एट the end मजमूई तौर पे आपका जी पी ए क्या बना है, ठीक है। ये कंसेप्ट क्लियर करवाने के लिए मैंने आपको एग्जांपल दे दी। अच्छा, इंग्लिश में अगर इसकी मीनिंग देखें ना तो इंक्रीजिंग इन सक्सेसिव ऑर्डर, आपने इंग्लिश वाले मीनिंग से ना इसको रिलेट करना है, इसके कंसेप्ट को। Increasing in successive manner, successive का मतलब होता है मतलब जो अब हमारे पास चीज़ मौजूद है ना उससे पहले वाले, ठीक है। प्रीडिसेसर, सक्सेसर्स, हम हमारे आबा अजदाद के लिए हम इंग्लिश में वर्ड यूज़ करते हैं ना, तो सक्सेसिव ऑर्डर में आपने मतलब आप पहले इंटेंसिटी कम थी, फिर उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, इस तरह से ना ये इंक्रीज़ होता जाता है। अच्छा, अब इसमें क्या होता है, इसमें ना डिफरेंट मतलब एक स्टेटमेंट के बारे में फिर, फिर डिफरेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आपका एक कंसेप्ट होता है ना, आप उसके क्वेश्चंस जो है ना वो डिफरेंट तरीक़ों से पूछने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बात एक ही चल रही होती है, पूछ आप डिफरेंट तरीके से रहे होते हैं और फिर उसके बारे में आपके रिस्पॉन्सेज लिए जाते हैं, ठीक है। अब अगर आपने मतलब एक ही जो कंसेप्ट है उसके अगर फाइव क्वेश्चंस एक साइकोलॉजिस्ट ने या जो रिस्पॉन्स कलेक्ट कर रहा है उसने जनरेट किए हैं, तो फाइव रिस्पॉन्सेज में अगर आप पहले रिस्पॉन्स पे दूसरे रिस्पॉन्स पे डिसएग्री करते गए हैं, लेकिन थर्ड क्वेश्चन पे जाके अगर आपने एग्री कर दिया ना, तो it means आपके पिछले जो दो रिस्पॉन्स हैं ना, वन और टू वाला, वो भी एग्री ही कंसीडर किए जाएंगे, क्योंकि आपसे घुमा के एक ही बात पूछी जा रही होती है। या फॉर एग्जांपल पांच रिस्पॉन्सेज हैं और आपने पहले चार से एग्री किया है, लेकिन पांचवें क्वेश्चन पे जाके अगर आपने डिसएग्री भी कर दिया ना, तो आपके पहले चार भी डिसएग्री ही काउंट होंगे, ठीक है। इसकी सबसे बड़ी खसूसियत ये होती है गटमैन स्केल की, क्योंकि आपसे एक ही कंसेप्ट के बारे में डिफरेंट वेज में क्वेश्चन किए गए होते हैं। अच्छा, अब आपके एटीट्यूड को मेजर करने के लिए क्वेश्चनेयर और ओपिनियनेयर भी यूज़ होते हैं। जैसे opinionaire and questionnaire data collection के लिए यूज़ होते हैं ना सर्वे रिसर्च में, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में, वैसे ही ओपिनियनेयर और क्वेश्चनेयर्स जो हैं वो एटीट्यूड स्केल्स को मेजर करने के लिए भी यूज़ होते हैं। अब मेरे ख्याल में ओपिनियन और क्वेश्चन एयर्स का ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहले मैं आपको समझा चुकी हूँ, डेली लाइफ एग्जांपल्स भी दे चुकी हूँ। बस एक न्यू इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना थी कि जो ओपिनियन एयर होता है ना, वो क्वालिटेटिव इन नेचर होता है। क्यों? क्योंकि हमने अपनी सब्जेक्टिव अप्रोच को इसमें बताना होता है। जो क्वेश्चन एयर होता है ना, वो क्वांटिटेटिव इन नेचर होता है। क्वेश्चन एयर में हम गिवन रिस्पॉन्सेज भी दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि क्वेश्चन एयर में हमारी सब्जेक्टिव अप्रोच हो, क्वेश्चन एयर में हमारी ऑब्जेक्टिव अप्रोच भी हो सकती है। तो जहाँ ऑब्जेक्टिव अप्रोच होगी तो वो हमारी ऑब्जेक्टिव थिंकिंग के साथ डील करेगी और वो क्वालिटेटिव इन नेचर होगी। ठीक हो गया। एक और स्केल जो कि हम एटीट्यूड को मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं वो होता है चेक लिस्ट। चेक लिस्ट क्या होती है? अब चेक लिस्ट में ना आ, मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। जब आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करने लगते हैं, स्पेसिफिकली गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, तो एक चेक लिस्ट दी जाती है, या आप ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई करते हैं ना तो एक चेक लिस्ट दी जाती है। उसमें क्या होता है? उसमें ये होता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स की एक लिस्ट दी हुई होती है और आपने जो है ना जो जो डॉक्यूमेंट्स उसमें लगाए होते हैं उसको आप टिक मार्क करते जाते हैं या चेक्स को फिल करते जाते हैं। चेक्स दिए होते हैं, आप उसको फिल करते जाते हैं। ऐसे ही होता है ना। अब इसी कंसेप्ट से आप रिलेट कर लें अपने चेक लिस्ट को। अब एटीट्यूड को मेजर करने के लिए क्या किया जाता है? चेक लिस्ट को डिफरेंट कामों को ऑर्गेनाइज कर दिया जाता है, डिफरेंट टास्क को ऑर्गेनाइज कर दिया जाता है, डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को ऑर्गेनाइज कर दिया जाता है, डिफरेंट ओकेजन्स को ऑर्गेनाइज कर दिया जाता है। ठीक है, मतलब जो चीज़ उन्होंने मेजर करनी होगी ना आपकी पर्सनैलिटी की, उस हिसाब से कुछ आ, मतलब वो लिस्ट बना लेंगे एक, ठीक है, और उनको एक सिस्टमेटिक वे में, मतलब एक सीक्वेंस के साथ, एक तरतीब के साथ उनको आ, मतलब प्रिपेयर करेंगे वो, और साथ में चेक्स रखते जाएंगे। ठीक है, अगर आप उस चीज़ के हक़ में होंगे या आपके पास वो चीज़ मौजूद होगी तो आप उसको टिक कर देंगे, अदरवाइज़ आप क्रॉस कर देंगे या उसको खाली छोड़ देंगे। ये होते हैं जी चेक लिस्ट। अच्छा, अब आ जाते हैं रेटिंग स्केल्स की तरफ। जो रेटिंग स्केल होते हैं ना, ये किसी चीज़ को आपने रेटिंग देनी होती है। ठीक है, जैसे बिल्कुल नहीं, mild, moderate, severe, very severe, जैसे नन, गुड, वेरी गुड, या फिर extremely good, extra ordinary good, इस तरह से। ठीक है, ये एक से पाँच तक भी हो सकते हैं, ये एक से सात तक भी हो सकते हैं। ये अब जिसने मतलब रिस्पॉन्स कलेक्ट करने हैं या उसकी मर्ज़ी पे डिपेंड करता है या साइकोलॉजिस्ट की मर्ज़ी पे डिपेंड करता है कि वो रेटिंग स्केल में कितने चेक्स, सॉरी कितने मतलब कि, कितनी इंटेंसिटी आपकी मेजर करना चाहता है। अच्छा, अब मैं आपको ये बताती हूँ कि जो रेटिंग स्केल है और जो लिकर्ट स्केल है, इनमें डिफरेंस क्या होता है। जो रेटिंग स्केल और जो लिकर्ट स्केल है ना, उसमें डिफरेंस ये होता है कि जो हमने लिकर्ट स्केल पहले डिस्कस किया था ना, उसमें एक से पाँच, मतलब सिर्फ एक से पाँच तक ही, आ, मतलब आप ऐसे समझ लें कि रिस्पॉन्सेज में से आपने कोई गिवन रिस्पॉन्सेज में से कलेक्ट करना होता है। एक तो ये बात हो गई। और जो हमारे पास होता है ना लिकर्ट स्केल के अलावा, ये जो अल्लाह आपका भला करे, आ, रेटिंग स्केल रेटिंग स्केल में एक से सात तक भी जा सकते हैं आप। अच्छा और जो सबसे मेन डिफरेंस है ना लिकर्ट स्केल में और रेटिंग स्केल में, वो ये है कि लिकर्ट स्केल में आप इंटेंसिटी मेजर नहीं करते, ठीक है? आप पॉजिटिविटी या नेगेटिविटी मेजर करते हैं। लेकिन जो हमारे पास होता है ना रेटिंग स्केल, इसमें आप किसी चीज़ के बारे में अपनी इंटेंसिटी, ठीक है, जो रिस्पोंडेंट होगा ना उसकी intensity of feelings, इंस्टेंटी intensity of attitude measure किया जाता है। सबसे बड़ी बड़ा जो डिफरेंस है ना इन दोनों में ये है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था लिकर्ट स्केल में कि दरमियान में जो आ, मतलब ऑप्शन दिया होता है ना वो होता है न्यूट्रल का, ठीक है। बाईं साइड पे मोस्टली नेगेटिविटी के हवाले से होता है, जैसे न्यूट्रल, गुड, वेरी गुड दाईं साइड पे, और बाईं साइड पे बैड, वेरी बैड, ठीक है। मतलब आपका पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू और नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू इन दोनों के दरमियान चेक किया जाता है लिकर्ट स्केल में, जिसको हम सम्मेटेड रेटिंग स्केल भी कहते हैं। लेकिन जो होता है ना हमारे पास rating scale, simple rating scale, उसमें आप इंटेंसिटी ऑफ एटीट्यूड को मेजर करते हैं। मतलब आप अगर आपका कोई बिहेवियर है, आपका कोई एटीट्यूड है, तो वो इसके बारे में कैसा है। अगर आप फॉर एग्जांपल डिप्रेशन फील कर रहे हैं तो आपकी डिप्रेशन का लेवल क्या है, माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है, वेरी सीवियर है या हार्श है, ठीक हो गया। अगर आप किसी चीज़ के बारे में सिंपैथी फील कर रहे हैं तो सिंपैथी का लेवल कैसा है, मतलब आप सिंपैथी पहले लेवल पे ये होगा कि आप सिंपैथी बिल्कुल फील नहीं कर रहे, दूसरे लेवल पे ये होगा कि आपकी सिंपैथी माइल्ड है, मॉडरेटिक है, सीवियर है या वेरी सीवियर है, ठीक हो गया। होपफुली आपको इन दोनों का डिफरेंस भी अच्छे वे में समझ में आ गया होगा। मैंने कोशिश की कि अच्छे से आप लोगों को ये सारे कंसेप्ट्स क्लियर करवा दूं। आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इतना हार्डवर्क करके, इतनी बुक स्टडी करके आप लोगों के लिए मेन मेन पॉइंट्स कलेक्ट करना is a tough job, specially for a female that is Jobian and having four siblings in the form of childs या चिल्ड्रन। मतलब चार बच्चों के साथ इस तरह से uh, आप लोगों के लिए वर्क करना और बिल्कुल मतलब ऐसे कहते हैं ना कि भाई मतलब आपसे कोई बदले में कुछ मतलब डिमांड भी ना करना बदले में, तो कम अज़ कम लाइक तो मेरा राइट बनता है। तो अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़।